Hello guys, welcome to Techno Era. जैसे कि हमने आपसे बोला था, हम Reno 6 Pro का एक फुल Camera Test आपके लिए लेके आए हैं। इस वीडियो में आपको कैमरे से रिलेटेड सारे फीचर के बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले अगर कैमरा डिज़ाइन की बात करूं तो काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन लगता है। जो एक कैमरा बॉक्स है इसमें भी एक मेटल फिनिश जैसा फील आता है और दिखने में भी काफ़ी प्रीमियम लगता है। और इसमें आपको क्वाड कैमरे का सेटअप भी देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें सबसे पहला लेंस आपको 8MP का अल्ट्रा वाइड का मिलता है, 64MP का मेन कैमरा जो ओमनी विजन का आता है, 2MP का Macro Lens जिसमें आप अप टू 4 सेंटीमीटर तक की फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, और साथ ही साथ आपको 2MP का मोनो लेंस भी देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में इस, अ, कैमरे से रिलेटेड कुछ फीचर के बारे में बात करेंगे। तो इसमें आपको कैमरे से रिलेटेड काफ़ी फीचर देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे आपको उसमें AI highlight का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपके बैकग्राउंड के कलर थोड़े बूस्ट हो जाते हैं और काफ़ी अच्छे भी दिखते हैं। उसके बाद काफ़ी अलग-अलग फिल्टर्स भी आपको इस फ़ोन में देखने के लिए मिल जाते हैं। तो कैमरे से रिलेटेड काफ़ी फीचर आते हैं इस फ़ोन में। बाकी हमने जो फ़ोटो क्लिक की है हम उसके बारे में बात करें तो पहली फ़ोटो निकल के आई है, उसमें हमें काफ़ी अच्छी डायनामिक रेंज देखने के लिए मिली और कलर भी काफ़ी नेचुरल दिखे और काफ़ी अच्छी डिटेल्स भी आई हैं। स्काई के कलर को भी काफ़ी अच्छे से मैनेज किया है, बस मुझे लगा कि शेडोज़ थोड़ी और अच्छे से एक्सपोज हो सकती थी। नेक्स्ट फोटो की बात करूँ तो इसमें मुझे काफ़ी नेचुरल कलर देखने के लिए मिले, डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी आई और बैकग्राउंड को भी काफ़ी अच्छा मैनेज किया है। अगर उसके बाद दूसरी फ़ोटो पे आए तो इसमें ही मुझे देखने के लिए मिले काफ़ी नेचुरल कलर देखने के लिए मिले, बैकग्राउंड को भी अच्छे से मैनेज किया है, जो स्काई का कलर है उसे भी अच्छे से मैनेज किया है और काफ़ी अच्छी डिटेल्स दिखी मुझे इस फोटो में। नेक्स्ट फोटो में आए तो हमने अलग-अलग कंडीशन में फ़ोटो ली है। पहली फ़ोटो हमने थोड़ी लो लाइट कंडीशन में ली और जो सेकंड फ़ोटो है थोड़ी डे लाइट कंडीशन में ली है। तो कलर्स को काफ़ी अच्छे से मैनेज किया है, नेचुरल कलर दिखे मुझे। पहली फ़ोटो मुझे काफ़ी अच्छी लगी, दूसरी फ़ोटो में मुझे थोड़ी डिटेल्स की कमी लगी। अगर स्किन टोन की बात करूँ तो काफ़ी अच्छी स्किन टोन देखने के लिए मिली है, थोड़ी सी रेडिश सी स्किन टोन देखने के लिए मिली। बैकग्राउंड में फोकस काफ़ी अच्छा लगा मुझे पहली फ़ोटो में। दूसरी फ़ोटो में मुझे, अ, थोड़ा सा ब्लोन आउट दिखा बैकग्राउंड, तो थोड़ा और अच्छा काम हो सकता था। नेक्स्ट फ़ोटो की बात करें तो इसमें डायनामिक रेंज की मुझे थोड़ी सी कमी लगी, थोड़ी लो लाइट कंडीशन में ली है फ़ोटो, बट इस प्राइस रेंज में थोड़ा अच्छे से एक्सपेक्ट कर रहा था मैं इस फ़ोन से कि थोड़ा सा बैकग्राउंड को और अच्छे से मैनेज कर पाता। बाकी शेडोज़ थोड़े और अच्छे से एक्सपोज हो सकती थी। अगर नेक्स्ट फ़ोटो की बात करें तो इसमें मुझे कलर थोड़े और सैचुरेटेड लगे, थोड़ी वाइट बैलेंस की कमी लगी, स्काई का कलर भी एकदम वाइट देखने के लिए मिला। बाकी थोड़ी डिटेल्स की भी कमी लगी मुझे इस फोटो में। अगर Wide angel और Zoom की बात करूँ तो इसमें आपको 8MP का Wide angel lens देखने के लिए मिल जाता है और साथ ही साथ आपको इसमें 20x का एक डिजिटल Zoom देखने के लिए मिल जाता है। तो जो हमने कुछ फ़ोटोज़ ली हैं Wide angel lens और डिजिटल Zoom के साथ, वो आपको दिखाते हैं। जो पहली हमने Wide angel फ़ोटो ली है तो इसमें मुझे डिटेल्स काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिली मुझे और शैडो को भी काफ़ी अच्छे से एक्सपोज किया है। बाकी, अ, डायनेमिक रेंज भी काफ़ी अच्छी है और कलर भी काफ़ी नेचुरल देखने के लिए मुझे। नेक्स्ट फोटो की बात करूँ तो उसमें अगेन मुझे काफ़ी अच्छी डायनामिक रेंज मिली, कलर भी काफ़ी नेचुरल दिखे, अ, थोड़ी सी शेडोज़ अच्छे से एक्सपोज और हो सकती थी, बट ओवरऑल काफ़ी अच्छी फ़ोटो आई दोनों ही Wide angel lens से। बाकी ये फ़ोटो हमने ट्वेंटी एक्स Zoom के साथ क्लिक करी है, जिसमें आपको डिजिटल Zoom देखने के लिए मिल जाता है। तो फ़ोटो काफ़ी डार्क आई है, हमने डायरेक्ट सन की फ़ोटो क्लिक की है, बट थोड़ा और अच्छे से काम हो सकता था इस फोटो में भी। बाकी Macro Lens की बात करूं तो इसमें Macro Lens में आपको 2MP का Macro Lens देखने के लिए मिलता है, जिसमें आप 4 सेंटीमीटर तक की फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। बट जो फोटो निकल के आई है वो काफ़ी अच्छी आई है, डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी लगी मुझे और फ़ोटो भी काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लगी। बाकी नेक्स्ट फ़ोटो में भी देखने के लिए मिला, अगेन डिटेल काफ़ी अच्छी है। और फ़ोनों में जहाँ थोड़े बूस्टेड कलर देखने के लिए मिलते हैं, इसमें थोड़े मुझे नेचुरल कलर दिखे और डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी लगी। अगर नेक्स्ट फ़ोटो की बात करूँ तो इसमें मुझे थोड़ी सी डिटेल्स की कमी लगी। बाकी मुझे फ़ोटोज़ काफ़ी अच्छी लगी Macro Lens से, बस इस फोटो में मुझे थोड़ी सी डिटेल्स की कमी लगी। बाकी आपको मैक्रो मोड में भी काफ़ी अलग अलग फ़िल्टर देखने के लिए मिल जाते हैं, तो इस फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा फ़िल्टर है मैक्रो मोड में, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं कि आपको किस टाइप का फ़िल्टर चाहिए, कौन सा फ़िल्टर चाहिए। तो बहुत सारे फ़िल्टर आते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे फ़िल्टर्स आते हैं। तो हमने इसे ट्राई किया तो काफ़ी अच्छी फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं आप मैक्रो फ़ोटो के साथ। तो अगर आपको फ़ोटोग्राफी पसंद है, आपको मैक्रो फ़ोटो लेना पसंद है, तो इस फ़ोन में आपको बहुत सारे फ़िल्टर मिल जाएंगे और डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी मिलेगी और कलर भी काफ़ी नेचुरल देखने के लिए मिलेंगे। अगर Night Mode की बात करूँ तो Night Mode में हमने बिल्कुल डार्क प्लेस सेलेक्ट की है एक, तो हमें थोड़ा सा टाइम लगता है, आपको तीन सेकेंड लगेंगे, आपको तीन से चार सेकेंड एक फ़ोटो क्लिक करने में। पर जो फ़ोटो निकल के आई है आपको इतनी डार्क प्लेस में भी, तो वो मुझे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगी। मतलब कि इतने डार्क प्लेस में जो फ़ोटो निकल के आई है वो बहुत अच्छी आई है, डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी मिली मुझे और कलर भी काफ़ी नेचुरल आए। अगर नेक्स्ट फ़ोटो की बात करूँ तो हमने थोड़ी आउटडोर में क्लिक की है, बिल्कुल नाइट में, और काफ़ी जो फ़ोटो निकल के आई है मुझे बहुत अच्छी आई है, काफ़ी अच्छे कलर्स आए हैं और ब्राइटनेस भी बहुत अच्छी आई है। तो काफ़ी लाइट को काफ़ी अच्छे से मैनेज किया है Night Mode में इस फ़ोन ने। अगेन फिर हमने एक आउटसाइड में फ़ोटो क्लिक करी, थोड़ा सा टाइम लगता है, आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। बाकी जो फ़ोटो निकल के आई है मुझे कलर भी बहुत अच्छा है, इतनी लो लाइट कंडीशन में भी लाइट को काफ़ी अच्छे से मैनेज करके एक बढ़िया फ़ोटो दी है। तो Night Mode इसका मुझे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगा। तो हमने काफ़ी ज़्यादा ट्राई किया, काफ़ी बार ट्राई किया इसका Night Mode, पर जो परफॉर्मेंस मिली हमें बहुत अच्छी मिली, कलर काफ़ी नेचुरल दिखाए, बिल्कुल डार्क प्लेस में भी काफ़ी अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ दी। बाकी वीडियोस की बात करें तो वीडियोस इस फ़ोन में काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है आपको। आप इसमें फोर के थर्टी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाकी वीडियोस में भी आपको काफ़ी अलग-अलग मोड देखने के लिए मिलेंगे। बाकी इसमें आपको बुके मोड मिलता है, जिसमें आपको वीडियोस में भी बैकग्राउंड ब्लर कर पाएंगे। और साथ ही साथ इसके, इसके एक्सपोजर की बात करूँ तो एक्सपोजर भी अच्छे से वर्क करता है, कोई दिक्कत नहीं लगी मुझे। बाकी इसमें आपको स्टेबल मोड देखने के लिए मिलता है, तो आप अगर स्टेबल मोड और नॉर्मल मोड में देखेंगे तो आपको थोड़ा फ़र्क देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी जो हमने वीडियो रिकॉर्ड की है नॉर्मल और स्टेबल के साथ वो आपको दिखाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखा मुझे स्टेबल और नॉर्मल में, बट थोड़ा मुझे कलर्स का फ़र्क दिखा। नॉर्मल मोड में काफ़ी कलर काफ़ी नेचुरल मिले मुझे और डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी लगी, जबकि स्टेबल मोड में थोड़े मुझे डिटेल्स की कमी देखने के लिए मिली और कलर भी थोड़े शिफ्ट होते हुए दिखे। बाकी ऑटो फोकस की बात करें तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छे से ऑटो फोकस कर लेता है, तो फोकस हंटिंग जैसा मुझे कोई इसमें इशू देखने के लिए नहीं मिला। तो फ़ोन ने काफ़ी अच्छे से फोकस किया और बढ़िया रिस्पॉन्स किया, तो फोकस से भी रिलेटेड आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, बड़े अच्छे से फ़ोन फोकस कर पाता है। बाकी इसमें आपको AI highlight videos का ऑप्शन मिलता है। मोस्टली अगर बैकग्राउंड में लाइट ज़्यादा हो तो ऑब्जेक्ट पे अच्छे से फोकस नहीं कर पाता और थोड़ी डार्क फोटो आती है। But AI highlight videos जब आप ऑन करोगे तो आपके फेस पे अच्छे से फोकस करेगा, काफ़ी क्लियर आपका ऑब्जेक्ट आएगा और बैकग्राउंड को भी अच्छे से एक्सपोज कर पाएगा इस मोड में। बाकी Bokeh Flare Portrait Videos की बात करूं तो मोस्टली आप बुके मोड में देखेंगे कि आपका बैकग्राउंड थोड़ा फेड लगता है, बट अगर आप bokeh flare videos mode start करेंगे तो आपका बैकग्राउंड इस वीडियो की तरह थोड़ा सा बूस्टेड नज़र आएगा और काफ़ी अच्छा लगेगा। इसमें आपको Focus Tracking का भी मोड मिलता है। आपको क्या करना है, एआई का जो आइकन है उस पर क्लिक करना है और अपने ऑब्जेक्ट पे डबल टैप करना है। तो आपको एक सर्कल दिख रहा होगा, तो ये आपके ऑब्जेक्ट को लॉक कर लेगा। तो आपका फोकस लॉक्ड हो गया है। तो आप अपने फ़ोन को कहीं भी मूव करो या आपका ऑब्जेक्ट कहीं भी मूव हो, आपका फोकस सेम रहेगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आ, कोई भी एंटर करे, कोई भी आए, आपका फोकस जिस पे आपने लॉक किया है आपका फोकस उसी पे रहेगा। तो ये मोड मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मेनली ऐसा होता है कि अगर वीडियो के अंदर कोई भी आ जाए ऑब्जेक्ट या कोई भी पर्सन आ जाए तो फोकस हट जाता है, बस इसमें ये नहीं हो पाएगा। बाकी मोड्स पे जाते हैं हम तो उसमें हमें स्लो मो देखने के लिए मिलता है, डबल व्यू वीडियो का ऑप्शन मिलता है, मूवीज़ का मिलता है, स्टिकर्स का मिलता है। बाकी कुछ मोड यूज़ किए हमने, जैसे स्लो मो को जब हमने यूज़ किया तो स्लो मो हमें काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिला, मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा और काफ़ी ज़्यादा ही स्लो लगा और कलर्स भी काफ़ी नेचुरल देखने के लिए मिले मुझे। थोड़े कलर और ज़्यादा आई प्लीजिंग हो सकते थे, बट काफ़ी अच्छा स्लोमो मिला। इसमें आपको डबल व्यू वीडियो का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपका सेम टाइम पे दोनों कैमरे वर्क करते हैं, तो आपका फ्रंट और बैक कैमरा दोनों सेम टाइम पे वर्क करता है। तो ये मोड भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, आप दोनों ही कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। बाकी फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो 32MP का Front Camera मिलता है इसमें, जिसमें सोनी I M X six fifteen use हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा सेंसर है और ये फाइव पी लेंसेज के साथ आता है। जो हमने फ़ोटो ली है फ्रंट कैमरे से वो काफ़ी अच्छी आई है, कलर्स भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे, स्किन टोन भी काफ़ी अच्छी आई और कलर्स को भी काफ़ी अच्छे से मैनेज किया और डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी मिली मुझे इस फोटो में। तो फ्रंट कैमरे से काफ़ी अच्छी फ़ोटो मिली। बाकी अगर वीडियो की बात करें तो फ्रंट कैमरे से काफ़ी अच्छी वीडियो आई है, स्टेबल भी काफ़ी अच्छा मिला मुझे। स्टेबल मोड पे हमने ये वीडियो रिकॉर्ड किए तो स्टेबलाइजेशन भी मुझे ठीक ठाक लगा, बाकी कलर्स भी काफ़ी अच्छे लगे। बाकी एक फ़ाइनल डिसीजन लेना हो मैं इस फ़ोन के कैमरे के ऊपर, तो ओवरऑल मुझे काफ़ी अच्छा कैमरा लगा इस फ़ोन का। काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर देखने के लिए मिले, काफ़ी अच्छे अच्छे मोड्स देखने के लिए मिले। ओवरऑल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया कैमरे ने, फ्रंट रियर दोनों ने ही काफ़ी अच्छी वीडियोज़ आई और फ़ोटोज़ भी काफ़ी अच्छी लगी मुझे। बाकी इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग हमने कर ली है, वो वीडियो आपने नहीं देखी तो आपको ऊपर आई बटन में देखने के लिए मिल जाएगी, तो इस वीडियो के बाद आप वो वीडियोज़ भी देख सकते हैं जाके। बाकी अगर इस फ़ोन के प्राइस के हिसाब से कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी लगी मुझे और परफॉर्मेंस कैमरे से रिलेटेड आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको एक अच्छा कैमरा चाहिए, एक अच्छा डिज़ाइन चाहिए और एक लाइट वेटेड फ़ोन चाहिए तो आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हैं। बाकी आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना।